हेलो एवरीवन, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग 50 इडियम पढ़ेंगे जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है बीपीएससी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए पहले क्वेश्चन के साथ बढ़ते हैं। सबसे पहले थोड़ी सी आप लोगों की हेल्प चाहिए होगी मुझे। अगर आपको इसकी पार्ट 2 चाहिए होगी ना तो आप नीचे पार्ट 2 नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बाय फिट्स एंड स्टार्ट। केवीएस में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है केंद्रीय विद्यालय संगठन 2018 में। बाय फिट्स एंड स्टार्ट का मतलब होता है इर्रेगुलर, यानी कि कोई भी काम कभी बहुत अच्छे से करना, कभी बहुत ख़राब से करना, कभी मीडियम से करना, यानी कि कंसिस्टेंसी नहीं होगी, निरंतरता नहीं होगी। किसी काम को करने का तरीका कभी क्या होगा, बहुत अच्छा या फिर बहुत ख़राब होगा, यानी कि वो क्या कहलाएगा, इर्रेगुलरली कहलाएगा, सक्सेसफुल नहीं कहलाएगा। सडनली मतलब होता है एकाएक, ये भी नहीं होगा। इनकम्प्लीट यानी कि आधा अधूरा। और ये तीनों ऑप्शन कट गए तो राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर 2 इर्रेगुलरली। अब देखो मैं एक एग्जांपल आपको पिक्चर के माध्यम से समझाता हूँ। यहाँ से आपको दिख रहे होंगे रोहित शर्मा जी, हाँ बहुत अच्छे बैट्समैन हैं, आप में से बहुत सारे लोग इन्हें पसंद भी करते होंगे, लेकिन आईपीएल में इनका फॉर्म बहुत ही ख़राब रहा था। तो आप कह सकते हो रोहित शर्मा इज, यहाँ से आप देख लो ये सेंटेंस को आप फिट कर सकते हो, Rohit Sharma is fits and starts, यानी कि वो इर्रेगुलर हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, वाइट एलिफेंट। देखिए अब आपको मैं वाइट एलिफेंट से क्वेश्चन भी पूछूंगा, नीचे कमेंट करके आपको बताना है वाइट एलिफेंट का क्या मतलब होता है। देखिए यहाँ से आपको दिख रहा होगा वाइट एलिफेंट यानी कि सफ़ेद हाथी, जो कि इंडिया में आपको देखने को नहीं मिलेगा। नीचे कमेंट करके बताइएगा वाइट एलिफेंट किस देश में पाया जाता है। वाइट एलिफेंट का मतलब देखिए दोस्तों होता है कॉस्टली वन, यानी कि बहुत ही महंगा, एक्सपेंसिव। देखिए एक ऑप्शन में ये भी दिया हुआ रहेगा ना एक्सपेंसिव, तो आप वहाँ पे एक्सपेंसिव को टिक करना। एक्सपेंसिव का मतलब होता है महंगा। यहाँ से देख सकते हो आप, ये देख लो वाइट एलिफेंट का क्या मतलब हो गया, expensive. Expensive item that is useless, यानी कि कहीं यूजलेस भी लिखा हुआ रहेगा तो आप देख सकते हो, यानी कि सफ़ेद हाथी को आप लाकर क्या ही कर लोगे, आई I mean mean, उसमें बहुत सारे खर्च भी आपको देखने को मिलेगा। यानी कि वाइट एलिफेंट का क्या मतलब हो गया, बहुत ही महंगा सामान जो कि क्या हो, यूजफुल नहीं हो। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, वर्थ हिज सॉल्ट। सॉल्ट का मतलब होता है नमक, और आपने ये जो बोलते हैं ना कि तुम नमक हराम हो, नमक खाकर तुमने अपनी जो है फ़र्ज़ को पूरा नहीं किया है। और यहाँ पे देखिए वर्थ का मतलब होता है अदा कर देना, यानी कि नमक के कर्ज को अदा कर देना। इसका मतलब क्या होता है, तो देखिए पहला ऑप्शन कैसे जो है कट हो जाएगा, वर्थलेस बोल दिया गया है तो वर्थलेस तो होगा नहीं, यानी कि ये पहला ऑप्शन क्या होगा, कट हो जाएगा। अब देखिए दूसरा ऑप्शन है वेरी इंपॉर्टेंट, तीसरा है एडिक्वेटली केयरफुल या कंसीडर। देखिए इसका सीधा सीधा है वर्थ His salt का मतलब होता है कोई बहुत सही समय पे सही जगह पे काम में आ जाना। सपोज कर लो कि आपने किसी की मदद करी कभी और अब जब आप मुसीबत में हो उसने आपकी मदद कर दी, यानी कि आप बोल सकते हो वर्थ his salt, यानी कि कोई काम को जो है अच्छे से कर देना, निभा देना। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा, ब्रोक ऑफ। ब्रोक ऑफ का मतलब होता है सडनली, एकाएक आप जो है रोना शुरू कर देते हो जब आप गहरी मुसीबत में पड़ जाते हो या फिर आपका दिल टूट जाता है। सपोज कर लो आप जो है एक किसी खिलौने को या किसी पर्टिकुलर बुक को बहुत पसंद करते हो, और या फिर सपोज कर लो आपका फ़ोन है, आप उसे एक्चुअली बहुत यूज़ करते हो, सडनली वो टूट जाए हो तो आपके साथ कैसा होगा, आप रोना शुरू कर दोगे, यानी आपका दिल टूट जाएगा। सीधी सीधी ऐसे भाषा भाषाओं में आप समझ सकते हो। देखिए ब्रोकअप का मतलब अंडा भी एकाएक ब्रेक होता है और चूज़ा उससे निकलता है, चिकन उससे निकलता है, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन, यानी कि ए के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोग जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, एलिफेंट इन the room. देखो रूम क्या होता है, बहुत ही छोटा होता है और एलिफेंट उस मामले में बहुत बड़ी चीज़ है, और एलिफेंट अगर आपके रूम में घुस जाएगा तो हैप्पीनेस यानी कि आप खुश हो जाओगे, एब्सोल्युटली not. आपके रूम में अगर एलिफेंट आ जाएगा, रेयरली, बिल्कुल हाँ, बहुत कभी-कभी ये होता है। नर्वस, आप नर्वस भी होगे, लेकिन ये दोनों आंसर है नहीं इसके। इसका राइट आंसर क्या है, अ बिग प्रॉब्लम, यानी कि एक बहुत बड़ी मुसीबत, आपदा का आपके घर में आ जाना, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ से देख लो, हाथी अगर रूम में घुस जाएगा तो आपके जो चेयर हैं, टेबल हैं या फिर और भी एक्सपेंसिव आइटम जो है वो टूट कर बिखर जाएगा और आपको बहुत परेशानी हो जाएगी। फिलहाल बढ़ेंगे इन अ टाइट कॉर्नर। इसका क्या मतलब है, इन अ टाइट कॉर्नर का मतलब होता है इन अ क्लोज्ड रूम, यानी कि किसी बंद कमरे में रहना, in a small field, in a difficult situation, in a melodope. देखो इन अ टाइट कॉर्नर का मतलब आप यहाँ से देखो, दो यहाँ पे आपको पिजन दिख रहे होंगे जो कि आपस में टॉक कर रहे हैं। अब आपको पूछा गया है टाइट कॉर्नर का क्या मतलब होता है। देखो यहाँ पे ट्रबल, मुसीबत में होना, प्रेशर में होना। सपोज कर लो कि आखिरी बॉल पे सिक्स लगाना है, है ना, या फिर ये एक ही साल बचा है आपको जॉब के लिए और आखिरी समय में आप क्या होगे, बहुत प्रेशर में होगे, बहुत आराम आराम से तो आप तैयारी कर नहीं सकते हो। आपके ऊपर क्या है, बहुत प्रेशर है, बहुत स्ट्रेस है कि आखिरी समय में आपको एग्जाम को क्लियर करना है, यानी कि राइट क्या हो जाएगा, इन अ डिफिकल्ट सिचुएशन, यानी कि आपकी जो स्थिति है वो क्या है, थोड़ी सी दुखदाई है, बहुत मुसीबत में हो आप, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा, डिफिकल्ट, कठिन परिस्थिति में होना। आगे देखिए अ वाइल्ड गूज चेस। गूज का मतलब होता है, देखिए यहाँ से आप देख पाओगे, फोटो देख लो आप, क्लियरली समझ जाओगे। अब अब देखिए अ वाइल्ड गूज चेस का मतलब होता है फ्रूटफुल हंटिंग, यानी कि आसानी से किसी चीज़ को हंट कर लेना, शिकार कर लेना। तो देखिए ये आंसर तो है नहीं, आइडियल सीकिंग यानी कि किसी चीज़ की खोज में, तलाश में रहना। जेन्युइन एफर्ट यानी कि किसी चीज़ को पाने के लिए बहुत ही शिद्दत लगाना, बहुत ही मेहनत करना, ये तीनों होगा नहीं। अब फुटाइल सर्च का मतलब होता है किसी चीज़ को, अब जैसे देखो बहुत बड़े भूसे के ढेर में एक छोटे से सुई को ढूंढना बहुत ही क्या है, डिफ़िकल्ट काम है, बहुत ही मुसीबत का काम है। और फुटाइल सर्च का भी मतलब वही होता है। यहाँ से देखिए मैं इमेज इसलिए लगा रहा हूँ ताकि आप चीज़ों को आसानी से याद कर सको। फिलहाल आगे देखिए, डज not hold water, ये जो यहाँ से एक फ़ोटो देख लो आप, यहाँ से आपको एक पिक्चर दिख रही होगी। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि देखो यहाँ पे ये देखो, ये प्लास्टिक बैग है, इससे पानी निकल रही है, पानी निकल रहा है, यानी कि डज not hold water का मतलब होता है किसी चीज़ को पकड़कर नहीं रख पाना, वो बाहर निकलेगा ही निकलेगा। अक्सर देखना गॉसिप होते समय क्या होती है, एक्चुअली ये कितना ये ट्रू है या फॉल्स है I don't know, but reality यही है कि महिलाओं के पेट में जो बातें रहती नहीं है वो एक अगर किसी एक को पता चला तो वो दूसरे के पास पास ऑन होगी ही होगी। यानी कि डज not hold water का मतलब होता है कि किसी एक के पास नहीं रहना, वो किसी और के पास चला जाएगा, यानी कि can not be valued. D इसका राइट आंसर हो जाएगा। डज not hold water का मतलब आपने किसी को अपनी सीक्रेट बताई, उसने आपके सीक्रेट को नहीं रखा, आपकी वैल्यू नहीं करी। फिलहाल बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। On the cuff, on the cuff का क्या मतलब होता है? ऑन the कफ का मतलब होता है ऑन क्रेडिट या फिर क्रेडिट कार्ड के अगेंस्ट, बीजी या फिर अरेस्ट। तो देखिए ऑन the कफ का मतलब होता है कि आपने क्या किया, आप अपने परिचय वाले के होटल में गए या फिर रेस्टोरेंट गए या फिर किसी ग्रोसरी स्टोर में गए, यानी कि आपने सामान लेने के लिए उस दुकान में कदम रखा और आपके पास पैसे नहीं है, तो आप क्या कहोगे, दुकान वाले को कहोगे भैया ऑन क्रेडिट इसे आप रख लो, मेरे खाते में लिख लो, ऐसा बोलते हो आप जनरली। इसका मतलब हुआ ऑन क्रेडिट, यानी कि ऑन the कफ का मतलब हुआ कि आपने किसी सामान को क्या कहा, रख दो भाई, मैं बिना प्लानिंग के आपके दुकान आ गया, पैसे मैंने लाए नहीं, तो आप क्या करो, इसे खाते में लिख लेना। ऑन the कफ का मतलब हो गया क्रेडिट पे रखना। आउट एंड आउट का क्या मतलब है, अब आपको बताना है आउट एंड आउट का क्या मतलब है। तो देखिए इसका मतलब सिंपली नहीं होता है, मेयरली नहीं होता है, स्लाइटली नहीं होता है। इसका मतलब होता है आउट एंड आउट मतलब कंप्लीटली, टोटली, किसी चीज़ में टोटली इन्वॉल्व हो जाना। जैसे सपोज कर लो अभी आईपीएल खत्म हुआ, बहुत सारे लोग कंप्लीटली इन्वॉल्व थे आईपीएल देखने में, यानी कि आउट एंड आउट का मतलब होता है किसी चीज़ में कंप्लीटली इन्वॉल्व हो जाना। समझ, आप समझ रहे हो? जैसे कभी-कभी आप इसे ऐसे भी यूज कर सकते हो, that is an out and out lie, यानी कि ये जो, जो बातें आप बोल रहे हो वो कंप्लीटली झूठ है, फरेब है। समझ रहे हो मेरी बात को? कंप्लीटली इसका मतलब होता है। फेयर एंड स्क्वायर का क्या मतलब होता है? एक्टिव होना बिल्कुल नहीं, बिजनेस आइडिया या फिर लाइक होना बिल्कुल नहीं।
इसका मतलब होता है फेयर एंड स्क्वायर का मतलब बहुत ही ईमानदार आदमी, ऑनेस्ट आदमी। यहाँ से आप देख लो फेयर एंड स्क्वायर का मतलब कि चलो रोहन ने कप तो जीता, प्राइज तो इसने जीती ही जीती, लेकिन कैसे जीती? उसने इसे फेयर तरीके से जीता, बिना चीट किए हुए जीता, यानी कि फेयर एंड स्क्वायर का क्या मतलब हो गया? ईमानदार होना। आगे देखिए, no love lost between, CGL में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नो लव लॉस्ट बिटवीन का मतलब होता है फूटी आंख नहीं सुहाना। हिंदी में अगर मैं बोलूँ इसे मुहावरा में तो फूटी आंख नहीं सुहाना, एक दूसरे को देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हो आप। इसका मतलब हो गया कि आप एक दूसरे को क्या कर रहे हो, प्यार नहीं कर रहे हो, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से देख लो एक फोटो से बिल्कुल समझ में आ जाएगी म्यूचुअल डिसराइटिंग। देखो आप फेसबुक पे म्यूचुअल फ्रेंड देखते हो ना, म्यूचुअल मतलब दोनों तरफ से, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, लड़का भी, आई I mean mean, इसे आप वाइफ हस्बैंड की तरह समझ लो, समझ सकते हो कि हस्बैंड भी वाइफ को पसंद नहीं कर रहा है, वाइफ भी हस्बैंड को पसंद नहीं कर रही है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, डाइवोर्स हो जाएगा, दोनों अपने अपने रास्ते निकल जाएंगे। फिलहाल हम लोग निकलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। प्लेड हैवॉक, इसका मतलब क्या हुआ? प्लेड हैवॉक का मतलब आप यहाँ से देख लो, दो कबूतर फिर से आपस में बात कर रहे हैं, इसका मतलब होता है कंफ्यूजन, डिसऑर्डर। समझ रहे हो मेरी बात को, यानी कि बहुत ही खराब स्थिति में, डिफिकल्ट सिचुएशन में पहुंच जाना। यहाँ से देख लो, पिजन के गले में देखो ब्रेड तो है बट ये खा नहीं सकता इसे, इसका मतलब क्या हो गया, कॉज्ड डिस्ट्रक्शन, डिजीज, फ्लड्स या हार्डशिप। तो ये तीनों ऑप्शन तो होने से रहे। डिस्ट्रक्शन है यानी कि आप कंफ्यूज हो, किसी काम को कर नहीं पा रहे हो, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ग्रीन थंब, बहुत ही प्यारा आइडियम है ये। ग्रीन थंब का क्या मतलब होता है? ग्रीन थंब का मतलब होता है, सपोज कर लो आप देखना बहुत सारे लोगों को कहा जाता है कि इनके हाथ से लगे हुए पौधे लग जाते हैं और उसमें बहुत सारे फल फूल लगते हैं, यानी कि गार्डनिंग में, यानी बगीचे में फल फूल लगाने में उनका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता, वो बहुत अच्छे हैं। ग्रीन गार्डनिंग का मतलब भी यही हुआ कि आप बहुत इंटरेस्ट लेते हो किसमें, नेचर में और गार्डनिंग करने में, पेड़ पौधे लगाने में, यानी कि ऑप्शन सी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। फोटो देख लो आप चीज़ों को और आसानी से समझ पाओगे। To have a green thumb का मतलब आप समझ रहे हो कि आप अच्छे से पेड़ पौधे को लगा सकते हो और अच्छे से आप उसकी सेवा भी कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, सोइंग वाइल्ड ओट्स। देखिए सोइंग वाइल्ड ओट्स का क्या मतलब होता है, एसबीआई के पीओ के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। देखिए सोइंग वाइल्ड ओट का मतलब होता है जब आप यंग होते हो, बहुत यंग होते हो और जब आपके पास बुद्धि नहीं होती है आगे की चीज़ों को सोचने के लिए, आप प्लेजर की ओर भागते हो, तो इसका मतलब होता है आपकी बिहेवियर जो होगी वो इररिस्पॉन्सिबल होगी। इररिस्पॉन्सिबल प्लेजर सीकिंग, प्लेजर का मतलब होता है खुशियाँ ढूंढना, जो कि ज़रूरत से ज़्यादा, एक्चुअली उसकी ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप जो है यंग एज में उस चीज़ों के पीछे भागते हो, that's called सोइंग वाइल्ड ओट, आप नशा कर सकते हो, बिना मतलब के फजूल की चीज़ें करोगे उसे बोला जाएगा सोइंग वाइल्ड ओट्स। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रीडिंग बिटवीन द लाइंस, बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है and very very important. Running between the, actually reading between the lines का मतलब होता है जो बातें लिखी नहीं गई है लेकिन आप उसे समझ जाते हो। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, उसने कह दिया ठीक है ठीक है जाओ अच्छी बात है, इसका मतलब क्या है, ये टॉन्ट है, आप ऐसे से समझ सकते हो ठीक है अच्छी बात है, इसका मतलब ये नहीं कि अच्छी बात है, उसने सटायर वे में कहा, इसका मतलब क्या है कि वो खुश नहीं है इस बात से। इसका मतलब क्या है, आप वैसे मीनिंग को ढूंढते हो जो कि एक्चुअली में एक्सप्रेस किया ही नहीं गया है, उसमें हिडन छिपा हुआ मतलब है। Reading between the between the line का मतलब क्या होता है, जैसे देखो बहुत सारे नेता होते हैं ना, जब वो अपनी बाइट देते हैं, बाइट देने का मतलब कोई स्टेटमेंट देते हैं किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप चुनाव लड़ रहे हो या नहीं लड़ रहे हो, तो वो सीधा जवाब नहीं देंगे, आपको रीडिंग बिटवीन द लाइंस करना होगा और चीज़ों को समझना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ से देख सकते हो Sonia loved reading between the lines, यानी कि सोनिया को क्या है बहुत पसंद है, जो छिपी हुई बातें हैं डिकोड करने में उसे बड़ा मज़ा आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। To give the devil his due, देखिए डेविल मतलब होता है अच्छा आदमी नहीं खराब आदमी, और ड्यू मतलब उसके जो वो डिजर्व करता है उसे आप देते हो। इसका मतलब ये है, सपोज कर लो कोई आदमी अच्छा नहीं हो, आप उसे पसंद नहीं करते हो, लेकिन उसने कोई काम ऐसा किया है जो कि बहुत ही अच्छी बात है सोसाइटी के लिए, उसने अच्छा करा है, तो आप क्या करोगे, उसे क्रेडिट दोगे कि इसने अच्छा काम किया है भले वो खराब इंसान है, यानी कि to give credit to even a notorious person. Notorious मतलब बदमाश व्यक्ति, अच्छा व्यक्ति नहीं है, फिर भी आप उसे क्रेडिट देते हो कि उसने ये काम अच्छे से करा है, यानी कि सही को सही गलत को गलत कहने वाली बात यहाँ पे हो गई। To give the devils his due का मतलब क्या हो गया कि आप जो है क्रेडिट उसे देखते हो, भले आप उसे पसंद करते हो या नहीं करते हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन सच के साथ आप रहते हो। टू ईट हम्बल पाई, यानी कि क्या होता है, टू ईट हम्बल पाई का मतलब होता है सीधी सीधी बात, किसी का आपने दिल दुखाया, उसे परेशान किया, आपने माफ़ी मांग ली, टू हैव टू अपोलोजाइज, यानी कि आपने माफ़ी मांग ली। यहाँ से देख लो, आप जो है माफ़ी मांग लेते हो, भले डिफ़िकल्ट सिचुएशन क्यों ना हो, आप सॉरी बोल लेते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। टॉकिंग थ्रू हिज हैट, बिल्कुल स्टूपिड नॉनसेंस वाली बातें करना, यानी कि टॉकिंग नॉनसेंस, कुछ भी बोल रहा है आप समझ, एक्चुअली क्या है ना कि क्लास में ऐसा बहुत बार होता है जब आप किसी स्टूडेंट से कुछ पूछते हो, आपने पूछा कुछ, वो जवाब दे रहा है कुछ, बस बातों को घुमा रहा है, इधर उधर की बातें कर रहा है, यानी कि टॉकिंग नॉनसेंस हो जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो वो बोल कुछ रहा है, कर आप कुछ कर रहे हो, यानी कि टॉकिंग नॉनसेंस। चलिए आगे बढ़ते हैं। Go through fire and water, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि यहाँ से आप फोटो देखोगे समझ जाओगे, यानी कि डेंजरस भरा काम करना, ऐसा काम जिसमें बहुत रिस्क हो, यानी कि क्या होगा, अंडर गो एनी रिस्क, यानी कि कोई भी आप जो है मुसीबत अपने सर पे ओढ़ लेते हो। Go through fire and water का मतलब यही होता है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ये देखो ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे रेन राइट होगा, एक्चुअली आप इसे ठीक कर लेना। रेन राइट का क्या मतलब होता है? देखिए रेन राइट का मतलब होता है कि जब आप बिना सोचे समझे कुछ भी कर लेते हो, है ना, बिना समझे कुछ भी कर रहे हो। और यहाँ से देखो, सपोज कर लो कि क्लास में आग लग गई, तो देखना आजकल ना मॉक ड्रिल वगैरह किया जाता है कि आग लग जाए या भूकंप आ जाए तो आप चीज़ों को कैसे डील करोगे, किधर जाना है, कैसे भागना है। सपोज कर लो आप कहीं फंस गए हो तो क्या करोगे, दीवार की तरफ छिप जाओगे या फिर कोई मोटे से वस्तु के नीचे अपने आप को कवर कर लोगे। इसका मतलब क्या हुआ कि आप बिहेव अच्छे से करना चाहिए, लेकिन रेन राइट का मतलब यहाँ पे रेन लिख देना आप, यहाँ पे ये मिस्टेक है, sorry for that. Ran right का मतलब होता है एक्ट करना बिना कुछ सोचे समझे। भूकंप आया, इधर उधर सारे लोग भागने दौड़ने शुरू हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, माहौल कियोस भरा हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, टर्न एन ऑनेस्ट पेनी। अब इसका मतलब क्या होता है, बिल्कुल ईमानदारी से पैसे कमाना, है ना, लेजिटिमेट तरीके से सरकार को टैक्स देते हुए कोई भी काला धन, ब्लैक मनी नहीं रखना, यानी कि मेक अ लेजिटिमेट, यानी कि जो भी आप काम कर रहे हो आप जो है ऑनेस्ट हो उसमें और ईमानदारी से उस काम को कर रहे हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, एट वन वीट्स एंड, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जब आपके पास कोई आइडिया नहीं है किसी काम को करने के लिए। सपोज कर लो आप बैठे हो, बीपीएससी की तैयारी कैसे की जाए या फिर सीपीयू का फॉर्म कैसे भरा जाए, आपके पास कोई आइडिया है नहीं, पढ़ाई कहाँ से शुरू करें वगैरह वगैरह, यानी कि आप क्या हो, पजल्ड हो, आपके पास कोई आइडिया नहीं है, आप जो है बिल्कुल पहेली की तरह आपकी ज़िंदगी चल रही है। टू गेट पजल्ड यानी कि आपके पास कोई भी आइडिया ना हो। यहाँ से आप इसके आंसर को देख पाओगे, have a look, यानी कि I can't find my phone and I have looked all over the house. मैंने अपने फ़ोन को जो है गुम कर दिया, नहीं मिल रहा था वो, मैंने चारों तरफ देखा, अब मैं ऐसे पोजीशन में हूँ, मुझे पता नहीं मैं इसे कहाँ से ढूंढूँ, आपके पास कोई आइडिया नहीं है। आगे देखिए, टू फेस द म्यूजिक, इसका मतलब देखिए क्या होता है। टू फेस द म्यूजिक का मैं सिंपल सा एग्जांपल बताता हूँ। सपोज आपने घर में कप तोड़ दिया, अब तो आप बड़े हो गए हो, बट बचपन की बातें याद रखना, अगर आपने को कप तोड़ दिया या किसी चीज़ का नुकसान कर दिया तो आप ना रेडी रहते हो कि अब तो मार पड़ेगी, मम्मी पापा से पिटाई होगी, आप तैयार रहते हो उस चीज़ को। यानी कि टू फेस द म्यूजिक का मतलब कि आप ना कॉन्सिक्वेंसेस जो भी होगा उसको झेलने के लिए आप अपने आप को तैयार कर लेते हो। टू फेस द म्यूजिक का मतलब क्या होता है, आपको जो, जो आपने गलतियां करी है उस पनिशमेंट को आप एक्सेप्ट करते हो और उससे डील करते हो, फेस करते हो।
अगला क्वेश्चन है एट स्नेल स्पेस, यानी कि स्नेल कैसा चलता है। देखो स्नेल बहुत ही धीरे धीरे चलता है, बहुत ही स्लो चलता है, यानी कि बहुत स्लोली स्लोली अगर आप किसी काम को कर रहे हो, नहीं बोलते हो कि क्या तुम ऐसे बहुत ही स्लो स्लो कछुए की चाल से चल रहे हो, यानी कि क्या होगा, to do things very slowly, बिल्कुल आराम आराम से करना। आगे देख लेते हैं to turn a deaf ear, इसका मतलब क्या होता है, ध्यान नहीं देना। सपोज कर लो कि आप किसी स्टूडेंट के बोल रहे हो भैया फॉर्मूला वगैरह याद कर लो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमेशा काम में आता है, या फिर ये इडियम वगैरह पढ़ लो, लेकिन वो ध्यान ही नहीं दे रहा आपकी बात को, यानी कि क्या कहोगे उसे, वो जो है ध्यान दे ही नहीं रहा है किसी चीज़ को। टू बी ऑब्स्टिनेट, यानी कि वो चीज़ों को ध्यान नहीं दे रहा है और कुछ भी काम करने से मना कर दे रहा है, चीज़ों को बस इग्नोर किए जा रहा है। आगे देखिए हेल्टर सेल्टर, हेल्टर सेल्टर का मतलब होता है किसी काम को डिसऑर्डर से करना। सपोज कर लो आप सुबह उठते हो, अपना बेड बनाते हो, आप बेड बनाते हो ना, हाँ बिल्कुल बनाना चाहिए। आपको क्या होगा, आपको लगेगा कि आपने दिन का पहला टास्क कंप्लीट कर लिया। आप बेड नहीं बनाते हो, सीधे नहाने चले जाते हो, आप ब्रश करते हो, फ्रेश होते हो, then आप ब्रश कर, तब जो है आप जाकर नाश्ता करते हो। अगर सबसे पहले सुबह उठ के नाश्ता ही कर लो तो वो क्या हो जाएगा, हेल्टर सेल्टर, यानी कि किसी भी काम को आप डिसऑर्डर में कर रहे हो, बिल्कुल ऑर्डर में सारे कामों को करना चाहिए, बट आप क्या कर रहे हो, डिसऑर्डर से कामों को निपटा रहे हो। चलिए आगे देखिए, टू एंड इन स्मोक, यानी कि इसका क्या मतलब होता है, यानी कि किसी चीज़ को काम करने के बाद उसका जो रिजल्ट है वो बेकार हो जाना, नथिंग आना, यानी कि कुछ भी उसको रिजल्ट आप देख नहीं पाओगे। एंड इन स्मोक का मतलब होता है कि आपने सारा काम किया बट रिजल्ट क्या मिला, कुछ भी नहीं मिला आपको, समझ पा रहे हो। लीफ एंड वुंड्स का मतलब क्या होगा, लीफ एंड वुंड्स का मतलब होता है किसी भी काम को बिल्कुल फास्ट फास्ट जल्दी जल्दी निपटा देना, जल्दी जल्दी आप किसी काम को कर पा रहे हो, it means आप उस काम को क्या कर रहे हो, रैपिडली कर रहे हो। अभी हम लोगों ने स्लोली के बारे में पढ़ा था, अब यहाँ से रैपिडली यानी कि जल्दी जल्दी चीज़ों को आप करते हो तो ये कहा जाता है। आगे देखिए हरकुलेन टास्क, बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क जिसे करना लगभग लगभग मुश्किल है, बहुत ही एफर्ट की ज़रूरत है, बहुत ही प्रयास करना होगा आपको, यानी कि a work requiring very great intelligence, यानी कि उसके लिए बहुत बुद्धि चाहिए, बहुत एफर्ट चाहिए, समझ रहे हो। यहाँ से देखिए अ हरकुलेन टास्क का मतलब क्या होता है, ऐसा काम जो कि बहुत ही मुश्किल है, उसे काम कर पाना जो है बहुत दिक्कत वाली बात होगी। एक्चुअली आप इसे ऑप्शन ए भी यहाँ पे लगभग लगभग सही है और ऑप्शन सी भी लगभग लगभग सही है, लेकिन आपको अगर जाना हो तो आप ऑप्शन ए के साथ जाओगे क्योंकि बहुत ज़्यादा एफर्ट में इंटेलिजेंस भी काउंट हो जाता है, यानी कि option A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर, अ फेयर वेदर फ्रेंड्स, यानी कि ऐसा दोस्त जो कि सिर्फ ना डिफिकल्टी के समय गायब हो गया और जैसे ही आपके पास पैसे आए वो वापस आ गया, यानी कि फेवरेबल फ्रेंड है, यानी कि डिफ़िकल्टी में आपको क्या करेगा, छोड़ देगा और फेवर के समय वो आपके सामने प्रेजेंट हो जाएगा, आपके सामने आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है लाइक अ फोनिक्स। देखिए लाइक अ फोनिक्स का क्या मतलब होता है? With a new life, with a start, death and royal जाइट, या फिर क्या? तो यहाँ से आप देख पाओगे, ये देखो, जब आप ना किसी बहुत ही नीचे वाले जगह से उठकर बहुत ऊंचा जाते हो, आई I mean mean, आपके साथ इतनी परेशानियां आ चुकी है फिर भी आप हार नहीं मानते हो और बहुत आगे जाते हो। यहाँ से देखिए, a wild woman rises like a phoenix from the ashes of her life, यानी कि बिल्कुल ही नीचे से उठकर आगे तक जाना। समझ रहे हो मेरी बात को? यानी कि बहुत ही परेशानी हो रही है फिर भी आप जो है नया स्टार्ट करते हो लाइफ को, नए ढंग से जो है चीज़ों को लेकर जाते हो विथ अ न्यू लाइफ। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, अ सोर पॉइंट विथ। देखिए अ सोर पॉइंट विथ का क्या मतलब होता है? समथिंग विच हर्ट्स, यानी कि ऐसी चीज़ें जो आपको परेशान करे, तकलीफ दे। समथिंग ब्रिंग्स फियर ऑफ, यानी कि जिससे आपको डर आ जाए, या फिर प्लेजर आ जाए उससे देखकर, यानी कि प्रसन्नता हो, खुशी हो, या फिर मेमोरेबल बन जाए वो चीज़ें। तो देखिए अ सोर पॉइंट विथ का मतलब यहाँ से आप देख पाओगे सॉफ्ट स्पॉट, रॉ, यानी कि फ्लोलेस, यानी कि कुछ कुल मिलाकर बात यह है ऐसी चीज़ें जो आपको क्या करे, तकलीफ दे, जो है मुसीबत में लाए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, द ग्रीन आइड मॉन्स्टर, यानी कि ग्रीन आइड मॉन्स्टर का मतलब ये नहीं होता कि गुस्से में हो जाना, है ना, हैट्रेड हो जाना, यानी कि जलन, आई I mean mean, जलन तो नहीं, हैट्रेड मतलब हो गया कि नफरत, और इन भी मतलब होता है जलन और जेलसी। तो देखिए यहाँ पे ना इसका एग्जैक्ट मतलब होता है जेलसी। यहाँ से आप पिक्चर देखोगे ना तो आप चीज़ों को बिल्कुल समझ पाओगे। ग्रीन आइड मॉन्स्टर का मतलब होता है किसी से जलना, समझ रहे हो मेरी बात को, जेलसी हो जाना। अगर किसी के आपसे अधिक नंबर आ गए तो आपको अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसका मतलब आप क्या हो, ग्रीन आइड मॉन्स्टर हो। To be always at his beck and call, यानी कि to be always at his beck and call, ready to take a rest, यानी कि आराम करने के लिए तैयार हो जाना, इंजॉय करने के लिए तैयार रहना, या फिर किसी काम को करने के लिए तैयार रहना, या फिर बैठ जाने के लिए तैयार रहना। इसका मतलब देखिए यहाँ से आप देख पाओगे बैक एंड कॉल का मतलब होता है जब आपको समन जो है ना, बैक एंड कॉल का मतलब होता है जब how they will do anything that person ask, यानी कि कोई आपको किसी भी केस में या किसी भी समय कुछ मदद मांगे और आप उस काम को करने के लिए तैयार रहते हो। एक्चुअली आप दोस्तों के लिए हमेशा तैयार रहते हो, तो आपको बोला जाएगा बैक एंड कॉल, यानी कि किसी के लिए भी मदद करने के लिए आप हमेशा तैयार हो, अपने दोस्तों के बैक करने के लिए आप क्या हो, तैयार हो। प्रोज एंड कॉन्स का क्या मतलब होता है, देखो प्रोज एंड कॉन्स का मतलब ये ऐसा समझ लो कि किसी चीज़ को ना आप बिल्कुल वाइजली जो है डिसाइड करते हो क्या काम आपको करना है। जैसे सपोज कर लो कि अभी आप ना एक बाइक खरीदने के बारे में सोचते हो, तो आप सोचोगे कि अच्छा चलो एक लिस्ट बना लेता हूँ, बाइक खरीदने से क्या-क्या बेनिफिट होगा, समझ रहे हो, और बाइक के क्या-क्या लॉसेस होंगे। पेट्रोल की प्राइस बहुत ज़्यादा है, अभी आप बाइक में बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट कर दोगे तो ये नेगेटिव पॉइंट्स हुए, और बाइक लेने से आपका समय बचेगा, आप एक जगह से दूसरी जगह आराम से जा पाओगे बिल्कुल आसानी से, है ना।
इससे जो है आप और भी पैसे कमा सकते हो। तो बाइक लेने के फ़ायदे और नुकसान आपने दोनों लिखे और दोनों को अपने माइंड में जो है देखा, समझा, परखा, यानी कि आपने सारे फैक्ट को कंसीडर किया कि लेने से क्या फ़ायदा होगा और बाइक नहीं लेने से क्या नुकसान होगा। प्रोज एंड कॉन्स का मतलब होता है, देखो यहाँ से अभी आप चीज़ों को देख लो, आप प्रोज मतलब उसके फ़ायदे देख लोगे, कॉन्स मतलब उसके नुकसान देख लोगे और तब डिसाइड करोगे कि ये करने से क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है। कैट्स एंड डॉग्स का क्या मतलब है? कैट्स एंड डॉग्स का मतलब होता है अंधाधुन बारिश, यानी कि मानसून के समय में बहुत बारिश हो जाए उसको बोलेंगे डाउन पोर। डाउन पोर का मतलब बहुत ज़्यादा जब बारिश हो जाए उसे बोलेंगे cats and dog. It is raining like a cats and dogs. यहाँ से देख लो, ऐसी, ऐसा जो ऐसी बारिश होती है जहाँ पे आपको लग रहा होगा कि ये तो लगता है कुत्ते बिल्लियाँ बरस रहे हैं। ये कहने का एक तरीका होता है, जब बहुत ज़्यादा बारिश हो आप बोल सकते हो it's cats and dog. Well begun is half done, यानी कि आपने अगर सही अप्रोच ले लिया, पहला कदम ले लिया तो काम वहीं पे आधा खत्म हो जाता है। इसका मतलब क्या है? अ गुड स्टार्ट। आपने काम को करने का सोचा, आधा काम तो आपका वहीं निपट गया, आधा आपको करने की ज़रूरत है। What is well begun is half done. अगर आपने पहाड़ चढ़ने की कोशिश की, सोच लिया कि मुझे पहाड़ चढ़ना है, तो आधा काम तो आपने ऐसे ही कर लिया। ड्रॉपिंग नेम्स, इसका क्या मतलब होता है? यानी कि सपोज कर लो आप किसी पार्टी फंक्शन में जाते हो और वहाँ पे ना आप बताते हो ये एमएलए तो आपका रिश्तेदार है, है ना, ये मुखिया तो आपका चाचा का भाई है, समझ रहे हो, यानी आपके पापा ही हो गया, बट वो भी चाचा हो सकते हैं। I mean dropping names का मतलब ऐसा समझ लो आप कि आप ना दिखाते हो कि आपकी कनेक्शन कितनी अच्छी है, लोगों में आपकी पकड़ कितनी है, यानी कि आप क्या करते हो, दिखाना चाहते हो कि आपके पास हाई कनेक्शन है, बड़े-बड़े लोगों के साथ आपका उठना बैठना है। आप हिंट कर रहे हो सामने वाले को, दिखा रहे हो कि भैया मैं छोटी चीज़ नहीं हूँ, बहुत बड़ी हस्ती हूँ। Burn the candle at both end. Suppose कर लो कि एक मोमबत्ती है और इसे दोनों तरफ से अगर आप जलाना शुरू कर दोगे तो ये बहुत जल्दी क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। यानी कि पैसे खर्च कर रहे हो आप। सपोज कर लो कि आपके पास एक अच्छी पहले से गाड़ी है, बाइक है, और आपने दूसरा बुलेट खरीद लिया तो क्या नुकसान होगा? आप पेट्रोल पे पैसे जम के उड़ाने वाले हो, खर्च आपकी जो है दुगना हो जाएगी, यानी कि वेस्ट ऑफ मनी हो जाएगा। आपके पास बाइक है, सिर्फ शो ऑफ करने के लिए बाइक लेने की ज़रूरत नहीं है। The waste of money इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ से आप चीज़ों को देख पाओगे, ये देख लो, कैंडल को दोनों तरफ से जब अगर आप जलाते हो तो क्या होगा, नुकसान आपका होगा। एप्पल्स आई, आँखों का तारा होना, हिंदी में एक मुहावरा आपने पढ़ रखा होगा। एप्पल्स ऑफ वन साइज का मतलब होता है किसी के नज़र में, किसी के आँखों में, दिल में बहुत गहरे से उतर जाना, वो इंसान आपके लिए जो है क्या है, बहुत ही प्यारा हो जाता है। जैसे हर माँ बाप के नज़र में उनका बच्चा जो होता है वो क्या होता है, एप्पल्स वन साइज होता है, यानी कि उनके आँखों का तारा होता है, यानी वेरी लवेबल, बहुत ही प्यारा होना। बिल्कुल ये सारे ऑप्शन क्या है, इनकरेक्ट है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ से आप देख लो, ये बिल्कुल जो मैंने एग्जांपल दिया था, यहाँ मम्मी पापा हैं और यहाँ पे उनका बच्चा है जो कि बहुत ही प्यारा है उनके लिए। To flog a dead horse यानी कि गड़े मुर्दे उखाड़ना, गड़े उर्दे मुर्दे जो उखाड़ोगे आप तो इससे क्या फ़ायदा होगा। सपोज कर लो आप ना एट्थ में आपकी जो मैथ के नंबर थे वो 99 थे 100 में, यानी कि आप बोलोगे अरे भाई एक नंबर आ जाता तो क्या ही बात होती, 100 में 100 आ जाते। अब आप देखो ग्रेजुएशन कर रखा आपने, सीटेट पास कर रखा, अब आप जॉब की तैयारी में हो, टीचर बनने ही वाले हो, ऐसे में क्लास एट्थ की परेशानी को लेकर अगर आप अभी खड़े हो जाते हो तो इसका मतलब क्या है, आप अपने आप के टाइम को वेस्ट कर रहे हो, बेवकूफ़ आप अपने आप को बना रहे हो, अपने एफर्ट को क्या कर रहे हो, बेवकूफ़ी बना रहे हो, उस एफर्ट को बर्बाद कर रहे हो। ये इसका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एट इलेवेंथ आवर, देखो घड़ी में 12 घंटे होते हैं, है ना, और इलेवेंथ आवर क्या हुआ, आखिरी समय 12 बजने ही वाला है, यानी कि at the very last moment, at the very last moment, किसी काम को एक बिल्कुल आखिरी समय में करना, आखिरी समय में आप तैयार हो जाते हो कि भैया चलो, सपोज कर लो कि परीक्षा होने वाली है, आपका एग्जाम होने वाले हैं और आप इस वीडियो को देख रहे हो, इसका मतलब है कि आप अपनी प्रिपरेशन को इलेवेंथ आवर तक लेके जा रहे हो, आखिरी समय में आप तैयारी को कर रहे हो। एसिड टेस्ट, एसिड टेस्ट का मतलब होता है किसी चीज़ का फाइनल टेस्ट होना। सपोज कर लो हम लोग के साइंटिस्ट जो कि इसरो में काम करते हैं, आपको पता ही है, इसरो में जब भी कोई मिसाइल बनाया जाता है तो पूरे देश की नज़र ना टीवी पे होती है और हम लोग देखते हैं, हम लोगों का मिसल जो मिसाइल है, सॉरी मिसाइल, ये क्या होता है, मिसाइल टेस्ट होने वाला है और आप लोग, हम लोग एक्चुअली आप लोग नहीं, हम सारे लोग ना टीवी पे नज़र गड़ाए रखते हैं और देखते हैं कि मिसाइल हम लोगों का सक्सेस हुआ या नहीं। तो ये मिसाइल का क्या हो जाएगा, एसिड टेस्ट हो जाएगा। साइंटिस्ट का क्या है, एसिड टेस्ट है, जिन्होंने 6 साल 10 साल एक काम पे लगाया और उस काम का रिजल्ट अब आने ही वाला है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, फाइनल टेस्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप फोटो भी देख सकते हो। अ सिचुएशन और event which finally proves whether something is good और बैड, यानी कि कुछ अच्छा या बुरा होने वाला है, इसको बोलते हैं हम लोग एसिड टेस्ट। डॉग्स लाइफ, इसका मतलब होता है बहुत ही ख़राब ज़िंदगी होना। आप बोलते हो ना ज़िंदगी कुत्ते की तरह हो गई है, झंड हो गई है, वो रवि किशन का डायलॉग है ना, ज़िंदगी झंडवा फिर भी घमंडवा, यानी कि कुत्ते की तरह आपकी लाइफ हो जाना, मिजरली अनहैप्पी एग्जिस्टेंस। एग्जिस्टेंस का मतलब होता है आप जिंदा हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है किसी को, है ना। यहाँ से आप देख लो, यहाँ पे ये इंसान बोल रहा है कि भैया कम से कम तुम्हारी तो ज़िंदगी कुत्ते जैसी नहीं है, कुत्ता को ही बोल रहा है और कुत्ता को उसने रखा है। एलिफेंट इन द रूम मैंने पहले पढ़ा रखा है, अब आपकी बारी है, इसे नीचे कमेंट करके आपको बताना है एलिफेंट्स इन द रूम का क्या मतलब होता है। और द लायन शेयर का मतलब क्या होता है, लायन शेयर का मतलब हो जाता है, सपोज कर लो कि बड़े भाई और छोटे भाई दोनों को माँ ने जो है जो है बोला कि भाई बिस्किट ले ले और दोनों आपस में बांट लेना। बड़े भाई ने ना आधे से ज़्यादा ले लिया बिस्किट और वो बोलेगा कि मैं बड़ा हूँ, मैं तो इतना ही लूँगा। लायन शेयर का मतलब होता है कि दादागिरी करना, ज़्यादा सामान को या फिर ज़्यादा चीज़ों को अपने पास रख लेना, मेजर यानी कि बड़ा सा हिस्सा जो है अपने पास रख लेना, इसे बोलेंगे लायंस शेयर। तो ये वाइल्ड गूज चेस ये भी मैंने पढ़ा रखा था, ये आखिरी इडियम है। आप लोगों को नीचे कमेंट करके वाइल्ड गूज चेस और एक और question elephant in the room, दोनों का आंसर देना है। मैं समझ जाऊंगा कि आपने पूरी वीडियो देख ली है और तैयारी के लिए आप बिल्कुल एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आपने पूरी तैयारी कर रखी है। ऑल द वेरी बेस्ट आप सभी को। वीडियो आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। इस वीडियो को अपने सभी चाहने वाले दोस्तों को ज़रूर भेजें ताकि उनकी भी तैयारी अच्छी हो सके। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए फिर से आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया। Have a good day.